Jai Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt and today we will be covering our topic Rigging, Introduction to Shackles and Blocks. Introduction. आपकी जो हैवी आइटम है वो आपका रोप से ही लिफ्ट होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है इतने हैवी हैवी वेट्स को कैरी करने के लिए। तो आपका ये जो एफर्ट है, ये एफर्ट हम ब्लॉक्स की हेल्प से कम कर सकते हैं। मतलब ये जो मैन लेबर का जितना एफर्ट है वो ब्लॉक्स के थ्रू कम हो सकता है। Second is your shackle. Shackle आपका Rigging Shackles जो हैं वो रोप्स को जॉइन करने के लिए, वेबिंग के लिए और चेन्स को साथ में टाई करने के लिए यूज़ होते हैं। जैसे शैकल की ये पिक्चर है, लास्ट टाइम हम लोगों ने लास्ट सेशन में बात करी थी about joining shackle and shackle, तो यही है आपका शैकल जिसमें आप एक उसको टाई कर सकते हो। तो आपका आता है फिर टाइप्स ऑफ शैकल। पहला है screw shackle, second is four lock shackle, third is clenched shackle, fourth is joining shackle, then comes your joggle shackle and then comes your feathered shackle. Hooks, hooks आपका यूज़ होते हैं सी में लिफ्ट करने के पर्पज़ के लिए, और वो जो होते हैं वो काफ़ी वीक होते हैं शैकल से, मतलब शैकल के नीचे ही कह लो आते हैं। और इनको यूजुअली हम लोग गैल्वनाइज्ड माइल्ड स्टील से बनाते हैं। तो आपके टाइप्स ऑफ हुक कौन से कौन से हैं? पहला आपका आता है spring hook, second comes your tackle open hook, third is your swivel spring hook, release hook, recovery hook, S hook और awning hook, then is your R F D automatic release hook. Block, block आपका एक पोर्टेबल पुली की तरह काम करता है। जैसे आपने देखा होगा ये जो सर्कल वाला डायग्राम है ये आपका ब्लॉक है कि इसको आप रोप जो है आपकी रोप आराम से जा रही है आ रही है, ठीक है, आप सामान लिफ्ट भी कर सकते हो, उठा भी सकते हो। तो ये आपका मेटल से बनता है और कुछ केसेस में metal synthetic resin bonded fibre से भी बनता है। S R B F again एक एब्रीविएशन आई, लर्न it. और कभी-कभी कुछ कुछ केसेस में मेटल और वुड से कंबाइन होके बनता है। टाइप्स ऑफ ब्लॉक कौन से कौन से हैं? पहला है आपका synthetic resin bonded fibre S R B F block, second है आपका मेटल ब्लॉक, थर्ड है आपका वुडन ब्लॉक। फिर आपका आता है डेरिक। डेरिक एक आपका स्पार है जो आपका वुड या स्टील से बना है और उसको एक स्विंगिंग बूम की तरह यूज़ किया जाता है बोट्स को होइस्ट करने के लिए, स्टोर करने के लिए, कार्गो एम्यूनेशन को इन और आउट करने के लिए एक शिप के अंदर। कॉइलिंग डाउन, सी जो कॉर्डेज है वो काफ़ी आपका रेजिलियंट है और वो बहुत सारे नंबर ऑफ टर्न्स अपने अंदर अब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है अगर आपकी जो लेंथ है वो सफिशेंट है और टर्न होती है with lay of rope, just a second, rope of right hand lay is always coiled down right handed और the rope of left hand is always coiled down left handed. See you have observe कि आपका कॉइलिंग क्या होती है। कॉइलिंग जैसे uh, आपका मतलब रस्सी को बांध दिया जाता है ना एक सरफेस में गोल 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 करके, तो वही है आपकी कॉइलिंग डाउन। जब उसको धीरे धीरे करके आप नीचे लेकर आते हो या ऊपर लेके आते हो तो वो आपका कॉइलिंग डाउन है इन सिंपल वर्ड्स। फिर आपका आता है स्प्लिसिंग। स्प्लिसिंग आपका एक मेथड है जिससे आप दो रोप्स के एंड को टाई कर सकते हो या एक आई बना सकते हो at the end of the rope, उसके जितने भी स्ट्रैंड्स हैं उनको इंटरलॉक करते हुए। तो सारे जो स्प्लाइसेस हैं वो आपका स्ट्रेंथ रिड्यूस कर सकते हैं एक रोप का by one eighth. So it is a very good thing. फिर आपका जो स्प्लाइस है इनके भी टाइप्स हैं। पहला है आपका बैक स्प्लाइस, सेकेंड है आई स्प्लाइस, थर्ड है आपका short splice, then is your long splice, cut splice, chain splice. Conclusion, हर सी मैन को जो आपका ऑन बोर्ड है शिप पे उसको पता होना चाहिए ब्लॉक, हुक्स और शैकल का यूज़, और जो अलग-अलग टाइप का जो शैकल है उनकी नॉलेज बहुत ज़्यादा, और जो लिफ्टिंग एबिलिटीज़ हैं वो आपकी बहुत एसेंशियल है हर सी मैन के लिए। So this is all in this lecture. We will meet you in the next lecture. And कोई दिक्कत हो, कोई डाउट क्वेरीज हो तो यू कैन आस्क देम। और हाँ, one more thing I was just telling you कि इसको ना इतना ज़्यादा डिटेल में, uh, बहुत ज़्यादा करने की there is no need of that. अगर आपको थोड़ा बहुत भी पता है कि ये चीज़ क्या है, किस बारे में है, तो you can write them down in your certificate exams. So Jai Hind, take care, thank you.